Hello everyone, welcome to my channel Hyper Trade SB. मैं हूं मोहम्मद सुहेल। दोस्तों आज हम लोगों को मैं इस स्टॉक के ऊपर अच्छे से अच्छे लेवल्स बताने वाला हूं। ये लेवल्स जाने के लिए टाइम लगेगा पर लेवल्स अचीव हो जाएंगे। बस आपको एक ही काम करना चाहिए, इस स्टॉक के अंदर बाई करने के बाद होल्ड करना चाहिए दोस्तों, पेशेंस रखना चाहिए इस लेवल्स जाने के लिए, क्योंकि ये लेवल्स जाने की बहुत ज़्यादा कोशिश कर रहा है। वो कैसे कोशिश कर रहा है आप लोगों को चार्ट एनालिसिस करते हुए समझा दूंगा। एंड इसके आगे आपको कौन से एंट्री लेवल्स होंगे, कौन से एग्जिट लेवल्स होंगे, आप लोगों को आगे चल के चार्ट एनालिसिस करते हुए समझा दूंगा। दोस्तों ये मेरे यूट्यूब चैनल के अंदर पहली बार मैं Gujarat Gas Ltd के ऊपर बात कर रहा हूँ। इसके लिए मैं आज, आज के दिन चार्ट एनालिसिस पे थोड़ा, थोड़ा सा थोड़ा ज़्यादा बात करूंगा दोस्तों, आप लोगों को अच्छा सा अच्छा इन्फॉर्मेशन देने के लिए। आप मेरे यूट्यूब चैनल के लिए नए हो तो मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें। दोस्तों इस स्टॉक के ऊपर मेरे को बहुत पहले ही वीडियो बना लेना चाहिए था, क्योंकि देखिए मैं इसको पिछले एक डेढ़ महीने से इसके ऊपर एनालिसिस करते आ रहा हूँ, मुझे पकड़ नहीं मिल रहा था, कहाँ पे भी इसके अंदर टारगेट समझ में नहीं आ रहे थे। बाद में मैंने बहुत वर्क किया है दोस्तों इस स्टॉक के ऊपर, उसके बाद मुझे क्लियर कट, पिक्चर कट, पूरे के पूरे कट के इसके अंदर मुझे टारगेट्स मिल चुके हैं। ये टारगेट्स आप लोगों को आज के वीडियो के दिन, आज के वीडियो के अंदर समझाने वाला हूं। और आगे चल के इसके अंदर अपर ट्रेंड गया तो कौन से टारगेट्स आएंगे, डाउन ट्रेंड गया तो कौन से टारगेट्स आएंगे, वो आप लोगों को समझा दूंगा दोस्तों। पहले आ जाता हूं इसके मूवमेंट के ऊपर कि ये कौन से दिन ये मूवमेंट पे गया था। टेंथ जुलाई 2020 फ्राइडे के दिन दोस्तों Gujarat Gas का क्लोजिंग प्राइस है three nought six point sixty five पैसा। उसके दिन इसने डे हाई मारा है थ्री थर्टीन पॉइंट ट्वेंटी पैसा एंड डे लो है दोस्तों टू एटी सेवन पॉइंट टेन पैसा। देखिए दोस्तों टू एटी सेवन पॉइंट टेन पैसा से लेके थ्री थर्टीन पॉइंट ट्वेंटी फाइव पैसा का हाई मूवमेंट कैसे बनाए, या पहले से ही लेके सोच के चल रहा था कि मूवमेंट पे जाऊं, या देखिए इसके अंदर ये मूवमेंट कैसे बनाए, वो आप लोगों को चार्ट एनालिसिस करते हुए एक इंडिकेटर लेके आया हूँ। आप ऑसिलेटर भी ज़्यादातर बोलते हैं वो, उसके ऊपर मैं आप लोगों को चार्ट एनालिसिस करते हुए समझा दूंगा कि इसके अंदर क्या मूवमेंट बनने वाला है और कौन से लेवल्स आने वाले हैं। क्या आप सोच रहे हैं इधर एंट्री करने के लिए, वो कौन से लेवल्स होंगे, कहाँ होंगे, एंट्री एंड एग्जिट के लिए चार्ट एनालिसिस करते हुए समझा दूंगा। तो चलिए दोस्तों मैं अपने हर वीडियो में, इस वीडियो में दोस्तों मैं हर वीडियो में अपने डायरेक्ट चार्ट के ऊपर बात करता हूँ, क्लियर बात करता हूँ, मोटी-मोटी बात करके आप लोगों को टारगेट्स एंड लेवल्स बता देता हूँ जो पूरे के पूरे अचीव हो जाते हैं। पर आज मैं इस वीडियो के अंदर आप लोगों को आरएसआई पे डिपेंड करते हुए और दोनों को चार्ट को और आरएसआई को क्लब करते हुए आप लोगों को चार्ट एनालिसिस करके बता दूंगा दोस्तों। देखिए दोस्तों मेरा एक्सपीरियंस कितना भी आप लोगों के साथ बांट रहा हूँ, आप लोगों के लिए वो प्लस पॉइंट हो गया दोस्तों। एडवांस में आप स्टॉक मार्केट लर्निंग सीख रहे हैं मेरे साथ। तो देखिए मेरा एक्सपीरियंस के हिसाब से मैंने एक्सपीरियंस मेरे कितने गलतियां की हैं स्टॉक के अंदर, किधर मैंने चूक गया था, किधर मैंने बाइंग का चांस छोड़ दिया था, सेलिंग का चांस छोड़ दिया था। मैं आप लोगों के साथ पूरे शेयर करता रहूँगा टाइम टू टाइम और मेरा एक्सपीरियंस आप लोगों को बांटते रहूँगा, जो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होगा दोस्तों। आ जाते हैं हम स्टॉक लर्निंग के अंदर। अब तो आपको चार्ट एनालिसिस करते हुए बता दूंगा कि देखिए इसके अंदर पहले से ही हाई मूवमेंट चल रहा था, movement with price action with constant level में क्या होता है दोस्तों, ज़्यादातर बाइंग ही होता है। पर इधर देखिए प्राइस एक्शन के अंदर एक ही बार इस कैंडल्स को ऑब्जर्व करिए, लगातार गिरावट, लगातार हाई मूव, पर बाकी का देखिए कांस्टेंट लेवल पे चल रहा था। जब से भी मैं एनालाइज करके आ रहा था, देखिए इसके अंदर कितना कंफ्यूजन है यहाँ तक, ये मुझे भी कंफ्यूज कर रहा था। मैंने आपको स्टार्टिंग ही बता दिया था कि कंफ्यूजन था मुझे स्टॉक के ऊपर। पहले मुझे क्लियर कट लेवल्स नहीं बत-, समझ में आ रहे थे, टारगेट समझ में नहीं आ रहे थे, अब समझ में आ चुके हैं। वो कैसा मैं आपको वो लोग वो भी बता देता हूँ। देखिए इसके अंदर जो मोमेंट में सेलर्स बढ़ रहे थे, पूरा हाई मारने के बाद, इसका 52 वीक्स हाई मारने के बाद जो सेलर्स बढ़ रहे थे उसके हिसाब से मैंने इसको निकाला है। आरएसआई दोस्तों आपको पहले बता देता हूँ, आरएसआई एक ही काम करता है कि इसके अंदर कितने लोग बाई कर रहे हैं, कितने लोग सेल कर रहे हैं। ये देखिए दोस्तों आस्क एंड बिड प्राइस भी नहीं है, ओवर बॉट यानी ओवर सेल, यानी ज़्यादा से ज़्यादा लोग बाइंग के ऊपर प्रेशर डाल रहे हैं या ज़्यादा से ज़्यादा लोग सेलिंग के ऊपर प्रेशर डाल रहे हैं। ये सिंपल वर्ड्स में है दोस्तों, वो समझ वो मालूम होने के लिए ही आरएसआई है दोस्तों। तो आरएसआई में देखिए इसके अंदर जो सेलर्स बढ़ रहे थे टारगेट्स अचीव होने के बाद, आप नीचे भी देख सकते हैं कि कितने सेलर्स बढ़ रहे हैं। उसके बाद ये गिरावट हो गया है, पर मुझे इधर ही वीडियो बना देना चाहिए था, पर थोड़ा लेट हो गया है दोस्तों। अभी भी आप टेंशन मत लीजिए क्योंकि इसके अंदर जो मूवमेंट है ये बढ़ चुका है 306 के पास। इसके अंदर देखिए बायर्स के अंदर भी फोकस कितना हुआ है एक ही दिन के अंदर। इसके लिए मैं आपको अभी भी बोल रहा हूँ, अभी भी चांस दे रहा हूँ कि रुकिए, चांस बाइंग का नहीं दे रहा हूँ दोस्तों, रुकने के लिए बोल रहा हूँ, रुकिए, सब्र करिए। इसके अंदर फिर से गिरावट आएगी, गिरावट आने के बाद फिर से हम लोगों को ये वाला लेवल देखने को मिलेगा। अगर आप बाइंग कर रहे हैं दोस्तों, आप पैनिक में मत आइए, क्योंकि मैं बता रहा हूँ गिरावट आएगी, गिरावट आएगी दोस्तों, 10 या 15 रुपये का गिरावट आएगा। आप हर 5 रुपये पे आपका स्टॉक आधा से आधा एवरेज करके चल सकते हैं। स्टॉक अगर फिर से 300 लेवल्स को टच करेगा तो आप लोगों को अच्छा सा अच्छा प्रॉफिट होगा दोस्तों इस स्टॉक के ऊपर। देखिए आज के चार्ट एनालिसिस के लर्निंग के अंदर आप लोगों को मैंने एक बात तो सिखा दी है कि ऐसे मैं समझ रहा हूँ, देखिए आप समझे होंगे तो आप सीखे भी होंगे दोस्तों। आरएसआई और ये चार्ट कितना रिलेटेड है देख सकते हैं आप। इसके अंदर गिरावट के कारण भी देख सकते हैं इसके अंदर भी गिरावट हुआ है। अब देखिए ज़्यादातर लोग बोलते हैं 40 से लेके 20 के बीच में बाइंग करना चाहिए, आरएसआई गिरता है तो। देखिए आरएसआई गिरता है तो दोस्तों ये कौन से लेवल पे गिर रहा है या कौन से एवरेज प्राइस पे हम लोगों को नीचे गिरता हुआ दिख रहा है। देखिए आपने इधर भी बाई करा होगा तो आज के दिन आप नुकसान में ही होंगे दोस्तों। इसके लिए मैं आपको जो भी चार्ट एनालिसिस करके लेके आता हूँ वो थर्टी रुपीज़ से लेके फोर्टी रुपीज़ का मार्जिन लेवल होता है, यानी आप लोग इधर से इतना प्रॉफिट कमा सकते हैं। वैसा मैं आप लोगों को चार्ट एनालिसिस लेके आता हूँ। इसके लिए मैं इसके अंदर आप लोगों को एंट्री लेवल्स नहीं बता रहा हूँ। एंट्री लेवल्स के लिए नेक्स्ट वीडियो है मेरा दोस्तों, मैं आपको आगे चल के वीडियो अपलोड कर दूंगा Gujarat Gas के ऊपर की इसके अंदर गिरावट आने के बाद, वो गिरावट आने के बाद आप लोगों को क्या करना है वो भी समझा दूंगा दोस्तों। ये मेरा telegram channel है दोस्तों, आपने अभी तक मेरा telegram channel ज्वाइन नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन लिंक में लिंक है, जाइए लिंक को हिट करिए और ज्वाइन कर लीजिए मेरा Telegram channel for intraday live tips and stock market updates के लिए। दोस्तों पहली फुर्सत में आप क्या कर लीजिए, पहले ही पहले इस टारगेट का आप स्क्रीनशॉट निकाल लीजिए। मंडे के दिन बाइंग जाएंगे तो भी ये ऊपर वाले टारगेट्स अचीव हो जाएंगे, सेलिंग जाएंगे तो भी ये नीचे वाले टारगेट्स अचीव हो जाएंगे दोस्तों। ये टारगेट्स मैं निकाला हूँ थर्टीन जुलाई ट्वेंटी ट्वेंटी मंडे के लिए निकाला हूँ। और देखिए इसके अंदर जो मूवमेंट बन रहा है, जो मैंने आपको आरएसआई पे और कैंडल चार्ट पे एनालिसिस करके बताया है, उसके हिसाब से मैंने टारगेट्स निकाले हैं। मंडे के दिन कोई सा भी पोजीशन बने, यानी सेलिंग का पोजीशन बने, बाइंग का पोजीशन बने, आप ये टारगेट्स पे चलिए और ये लेवल्स पे और मेरे एक्सपेक्टेड प्राइस पे चलिए, आप लोगों को टारगेट्स अचीव हो जाएंगे दोस्तों। देखिए मेरे एक्सपीरियंस के हिसाब से आप लोगों से एक मैं हम्बल रिक्वेस्ट करता हूँ जाने से पहले कि स्टॉक मार्केट के अंदर डर के, यानी स्टॉक नीचे जा रहा है ऊपर जा रहा है, ऐसा ज़्यादातर लोग पैनिक में आ जाते हैं, पैनिक में आके स्टॉक को बेचते हैं। आप वो गलती मत करिए दोस्तों, आप स्टॉक को पैनिक में आके मत बेचिए। आज के दिन मेरे तरफ से इतना ही है, धन्यवाद। Thank you for watching my video.